DU SOL internal assessment second semester का पहला दिन कैसा गया? जी हाँ, पहला दिन करीब करीब छत्तीस हज़ार बच्चों ने एग्ज़ाम दिया और काफ़ी बच्चे ऐसे रहे जो अपना एग्ज़ाम नहीं दे पाए। और अब उनका क्या होगा, क्या कारण था जिसकी वजह से वो लोग एग्ज़ाम नहीं दे पाए हैं, इसके बारे में बात करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा बेल के नोटिफिकेशन के साथ, और टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर सब जगह पर हम अवेलेबल हैं, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, कल इतने सारे बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, पहला दिन था, पहला inernal exam था, Internal Assessment था सेकंड सेमेस्टर का DU SOL का। अब बहुत सारे बच्चों ने ये बोला कि भाई server down हो गया था और हम लोग अपना एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कर पाए, या कोई टेक्निकल फॉल्ट था जिसकी वजह से वो लोग अपना एग्ज़ाम नहीं दे पाए हैं। ऐसे बच्चे बहुत ज़्यादा वरीड हैं because as per the rules internal assessment में भी पास होना ज़रूरी है और थ्योरी के पेपर में तो पास होना ज़रूरी ऑफकोर्स होता ही है। अब चाहे वजह कुछ भी रही हो, server down हुआ हो, आपके वहाँ इंटरनेट नहीं चल रहा हो, व्हाटएवर कोई भी इशू रहा हो, because sol management के हिसाब से जो मीडिया रिपोर्ट में मैंने पढ़ा है उसके हिसाब से sol मैनेजमेंट ने बोला है जी हमारा कोई server down नहीं हुआ, हमारी तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। बट उसी मीडिया रिपोर्ट में साफ साफ ये भी मेंशन किया हुआ है कि बहुत सारे बच्चों ने ये बोला है कि server down था, हम अपना एग्जाम कंडक्ट नहीं करवा पाए हैं। अब जब ऐसी रिपोर्ट्स आती हैं तो आ, sol की तरफ से फिर ये बोला जा रहा है कि अगर बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम आई है कि वो लोग अपना एग्जाम नहीं दे पाए हैं, किसी भी रीज़न की वजह से हुआ हो चाहे, हम उनको ट्राई करेंगे, हम उनको एक दोबारा मौका देंगे और जो बच्चे फर्स्ट अपना एग्जाम नहीं दे पाए हैं उनको दोबारा से एग्जाम देने का चांस मिलेगा। अब वो कब मिलेगा उसके बारे में अभी तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है। हो सकता है ये सारे Internal Exam खत्म होने के बाद आपको एक चांस और मिले या आपके थ्योरी के पेपर खत्म होने के बाद मिले, पता नहीं कब मिलेगा। जब तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आएगा तब तक ये कहना मुश्किल है कि जिन बच्चों का पहला Internal Assessment नहीं हुआ किसी भी रीज़न की वजह से, वो उनको दोबारा मौका कब देगा sol, ये बता पाना अभी पॉसिबल नहीं है। सो, अभी आ, सिर्फ इतना हमें ध्यान रखना है कि पहला अगर मेरा Internal Assessment नहीं हुआ है तो या आपने नहीं दिया है तो आपको अभी बाकी Internal Assessment सारे के सारे देने हैं, ठीक है। इसके बारे में जो नहीं दिया उसका मौका कब मिलेगा वो पता लग जाएगा बाद में हमें। तो अभी टेंशन लेना छोड़ दीजिए, आप अगले Internal Assessment जो बाकी बचे हुए हैं आप उन पर अभी फोकस करिए। उम्मीद है कि इस बार शायद server down हो की शिकायतें जो इस बार बहुत ज़्यादा ही हैं शायद इस बार नहीं आएंगी। और हाँ, साथ ही साथ आपको ध्यान होगा फ़ोन नंबर्स हैं कुछ और एक ईमेल आईडी है जहाँ पर आपको अपनी प्रॉब्लम को मेल करना है या फ़ोन करके बताना है। तो मैं मैं आप मैं आपको बोलूँगा कि बेटर है आपको जो भी इशू आता है ना अपना एग्ज़ाम करते हुए, आप उसी ईमेल आईडी पर मेल ज़रूर कर दीजिए ताकि sol तक आप आपने अपनी बात पहुंचाई है, इसका रिटर्न प्रूफ हो एटलीस्ट आपके पास। तो फ़ोन करना मैं प्रेफर नहीं करूँगा, अगर फ़ोन नंबर मिलता है तो अच्छी बात है, उनसे भी आप शेयर कर सकते हैं बात, अदरवाइज़ आप मेल कर दीजिए जो भी आपका इशू रहा है Internal Assessment को देते हुए, ठीक है। तो कुल मिलाकर स्टोरी ये बनी कि भाई प्रॉब्लम आई थी, server down था, टेक्निकल इशू थे, जो भी थे, ऐसे बच्चे जो नहीं दे पाए हैं उनको दोबारा एक मौका दिया जा सकता है, ऐसा sol मैनेजमेंट की तरफ से इस मीडिया रिपोर्ट में कहा गया है। बाकी देखते हैं फ्यूचर में क्या होता है, ठीक है।
तो अगर वीडियो में कुछ वैल्यूबल लगा हो, आपका भी आपका भी प्रॉब्लम आई थी तो आप ज़रूर कमेंट करके बताना, ठीक है। एंड वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बिकॉज ऐसे वैल्यूबल चीज़ें, वैल्यूबल अपडेट मैं लगातार आपको देता रहता हूँ। Thank you so much.